नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। कुछ ही महीने में लोकसभा चुनाव है, यानी 2024 में लोकसभा चुनाव होने को है और 2025 में Bihar विधानसभा चुनाव। लेकिन इससे पहले आपको बता दें कि Bihar के विधान परिषद में, यानी विधान परिषद में 11 एमएलसी जो है, 11 विधान पार्षद जो है, उनकी कार्यकाल जो है वो खत्म होने वाली है और इन पर अब चुनाव होने को है। अब ऐसे में एक तरफ महागठबंधन तो दूसरी तरफ एनडीए लगातार अपने अपने जो है कार्यकर्ता, अपने अपने नेताओं के साथ बैठक कर रही हैं। BJP की भी बीते दिनों बैठक हुई थी, बीती रात जो है BJP की बैठक हुई थी। केंद्र नेतृत्व जो है वो BJP के तमाम Bihar के नेताओं को दिल्ली बुलाया गया था और वहां बैठक हुई थी। तो वहीं दूसरी तरफ आरजेडी की तरफ से, भाकपा माले की तरफ से, हम की तरफ से भी अपने अपने उम्मीदवार जो है वो उतारे जाने वाले हैं। लेकिन राजद ने तो एक तरफ जहां अपने Candidates की, अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है, तो वहीं दूसरी तरफ एनडीए में यानी BJP ने अभी तक अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी नहीं की है। आज शाम होते होते लिस्ट भी जारी हो जाएगा, यानी BJP के उम्मीदवारों की लिस्ट का घोषणा आज देर शाम तक हो जाएगी। बीते दिनों जो है बैठक बुलाई गई थी, अमित शाह के आवास पर यह बैठक थी, जिसमें Bihar के दोनों डिप्यूटी सीएम यानी सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा दोनों पहुंचे हुए थे, मंगल पांडे पहुंचे हुए थे, गिरिराज सिंह पहुंचे हुए थे, तमाम जितने भी बड़े-बड़े BJP के नेता हैं वो अमित शाह के आवास पर पहुंचे थे और वहां बैठक हुई थी। इस बैठक में ये फैसला ले लिया गया है कि आखिर किन किन उम्मीदवारों को इस एमएलसी के चुनाव में उतारा जाएगा, उनकी तरफ से यानी BJP की तरफ से कौन कौन से Candidates होंगे। हालांकि अभी भी लिस्ट जारी नहीं की गई है, लेकिन कहा जा रहा है कि आज देर शाम होते होते लिस्ट जारी कर दिया जाएगा। विधानसभा कोटे वाली विधान परिषद की 11 सीटों पर चुनाव होने हैं। विधायकों के संख्या बल के हिसाब से एनडीए कोटे में 6 सीटें जाएंगी, जदयू से 2, हम से 1 और भाजपा के हिस्से में 3 सीटें जा रही हैं। की तरफ से विप के द्विवार्षिक चुनाव के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार व खालिद अनवर के ने नामांकन दाखिल कर दिया है। वहीं हम के राष्ट्रीय अध्यक्ष व नीतीश कैबिनेट में मंत्री संतोष सुमन ने भी नामांकन पर्चा दाखिल कर दिया है। भाजपा जल्द ही अपने उम्मीदवारों के लिए के नाम का जो है ऐलान करने वाली है। 7 मार्च को दिल्ली में BIHAR BJP कोर कमेटी की बैठक हुई। कोर कमेटी की बैठक के बाद प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी, डिप्टी सीएम विजय सिन्हा, मंगल पांडे गृह मंत्री अमित शाह के आवास पर पहुंचे। अमित शाह के साथ BIHAR BJP नेताओं की लंबी बैठक चली। बताया जाता है कि इस बैठक में लोकसभा Candidates के साथ साथ विधान परिषद के 3 सीटों पर उम्मीदवारों के नाम पर मंथन हुआ है। बताया जाता है कि विधान परिषद की 3 सीटों के लिए नाम पर मुहर लग गई है। आज यानी शुक्रवार शाम तक या शनिवार को उम्मीदवारों के नाम का ऐलान हो जाएगा। विश्वस्त सूत्र बताते हैं कि 3 में से 2 नेताओं को फिर से विधान परिषद भेजा जाएगा। इसमें एक शाहनवाज हुसैन और दूसरे मंगल पांडे हैं। नेतृत्व ने इन दोनों पर फिर से विश्वास जताया है।
हालांकि तीसरा नाम किनका होगा इसके बारे में अभी तक स्पष्ट नहीं कहा गया है। बताया जाता है कि संजय पासवान की जगह दलित समाज से आने वाले एक नेता को विधान परिषद भेजने की तैयारी है। बता दें कि विधान परिषद के चुनाव के लिए नामांकन की प्रक्रिया 11 मार्च को खत्म हो जाएगी, जबकि 14 मार्च को नामांकन पत्र वापस लेने की आखिरी तारीख है। इन 11 सीटों के लिए अगर 11 से अधिक Candidates हुए तभी मतदान की नौबत आएगी। 21 मार्च को सभी सीटों पर मतदान होगा। इसी दिन शाम से काउंटिंग शुरू होगी और रिजल्ट जारी होगा। जो 11 सीटें खाली हो रही हैं उनमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, भाजपा नेता सैयद शाहनवाज हुसैन, जदयू नेता पूर्व मंत्री संजय कुमार झा, कांग्रेस नेता प्रेमचंद्र मिश्रा, हम के नेता संतोष कुमार सुमन, BJP से मंगल पांडे, राजद से रामचंद्र पूर्वे, जदयू नेता खालिद अनवर व रामेश्वर महतो और भाजपा नेता संजय पासवान शामिल हैं। तो देखिए, बीजे, विधान परिषद की जो है 11 सीटों पर चुनाव होने को है। इसे लेकर के एक तरफ जहां जदयू की तरफ से नीतीश कुमार ने भी अपना नामांकन दाखिल कर दिया है, खालिद अनवर ने अपना नामांकन दाखिल किया है, तो वहीं हम की तरफ से संतोष कुमार सुमन है, यानी एनडीए में जदयू और हम की तरफ से नामांकन दाखिल हो गया है, लेकिन BJP ने अभी तक अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी नहीं की गई की है। तीन आखिर वो कौन नेता होंगे जिनके जिनका नाम जो है BJP अपने उम्मीदवारों के तौर पर उतारेगी, ये आज शाम तक या कल सुबह तक जो है घोषित हो जाएगा। वहीं अगर आरजेडी की बात करें तो आरजेडी की तरफ से जो है उम्मीदवारों का, का के नाम का घोषणा हो गया है। उम्मीदवारों के नाम क्या क्या हैं ये हमने आपको अपने खबर में बताया। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.